नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका terrace Garden चैनल पर। तो दोस्तों, क्या आपको पता है कि वो कौन सा प्लांट है जिसमें सबसे ज़्यादा मिलीबग लगते हैं? तो वो है हिबिस्कस का प्लांट। तो हमारे टेरेस के ऊपर ढेरों प्लांट लगे हुए हैं, लेकिन हिबिस्कस के जो प्लांट हैं उनमें सबसे ज़्यादा मिलीबग लगते हैं। तो आप देखें, इस वाले प्लांट में भी हमारे में ये हिबिस्कस का प्लांट है, चाहे देसी वैरायटी हो या हाइब्रिड वैरायटी हो, कोई भी वैरायटी हो, लेकिन मिलीबग सबसे ज़्यादा हिबिस्कस के प्लांट में ही लगते हैं, जहाँ तक कि हमें पता है। और भी हमारे गार्डन में छोटे मोटे मिला के ढेरों प्लांट लगे हुए हैं। और दोस्तों, ये हमारे पौधों में क्या-क्या नुकसान करते हैं तो इस बारे में बातें करते हैं। तो दोस्तों, ये है हमारा हाइब्रिड हिबिस्कस का प्लांट और इसमें काफ़ी बड़े साइज़ के फ्लावर आते हैं। तो दोस्तों, जब आ, प्लांट में मिलीबग लग जाते हैं तो क्या होता है कि वो इनकी कलियों के बीच में घुस के बैठ जाते हैं और इनका जो ये आ, फ्लावरिंग वाला एरिया होता है वहाँ लग जाते हैं। और आप देखें, कलियाँ खिलने से पहले ही झड़ जाती हैं। तो एक ये कली पड़ी हुई है और एक ये कली पड़ी हुई है, तो अंदर की तरफ इसमें जो है मिलीबग घुस के बैठ जाते हैं और ये फूल को खिलने नहीं देते हैं। और इसमें बहुत बड़े साइज़ के फ्लावर आते हैं। आप देखें, ये कली बनी हुई है और अभी तो ये छोटी सी ही कली बन रही है। और जब ज़्यादा मिलीबग लग जाते हैं, जैसे कि ये तो बहुत कम लग रहे हैं, एक जैसे ब्रांच में आठ दस लग रहे हैं, तो हम इसमें नीम ऑयल का स्प्रे बिल्कुल जैसे पाँच से सात दिन में छिड़कते रहना चाहिए। और अगर अधिक ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा मिलीबग लग जाते हैं और वो नीम ऑयल से भी नहीं जाते हैं, तो फिर आप उसके ऊपर जो है केमिकल पेस्टिसाइड भी अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों, क्या होता है कई बार कि हम जैसे बाहर कहीं चले जाते हैं और आठ दस दिनों तक पेड़ों का ध्यान नहीं रख पाते हैं, तो मिलीबग बहुत ही ज़्यादा अटैक कर जाते हैं हमारे गुड़हल के पौधों पर। तो आपको ये दिखा दें, ये एक ब्रांच है और काफ़ी बड़ी ब्रांच थी और ये यहाँ तक ऊपर से लेके और यहाँ तक इसमें मिलीबग इतने ज़्यादा लग रहे थे। तो हमने आ, कई बार तो नीम ऑयल लगा डाल लिया है, कई बार जो है पेस्टिसाइड भी डाल लिया है, लेकिन वो मिलीबग नहीं गए हैं, नहीं गए। तो ऐसे में क्या करना चाहिए कि हमें उस ब्रांच को ही तोड़ के फेंक देना चाहिए। तो हमने भी यहाँ से ये ये ब्रांच बिल्कुल तोड़ के और दूर फेंक दी अपने गार्डन से दूर, क्योंकि अगर यहीं फेंकेंगे तो वो मिलीबग उतर के दूसरे प्लांट के ऊपर लग जाते हैं। और दोस्तों, गुड़हल का प्लांट जो है गार्डन में लगा हुआ बहुत सुंदर लगता है और फ्लावर भी इसमें बहुत ही ज़्यादा आते हैं, खास करके देसी वैरायटी में। तो आप देखें, ये हमारे खिले हुए हैं, पिंक वैरायटी के हैं और ये एक वाइट वाला खिला हुआ है और रेड भी खिलते हैं। मतलब हिबिस्कस को आप, हिबिस्कस तो आपको हर गार्डनर के पास दिखाई देगा और हमारे पास तो कम से कम 10 से 15 प्लांट हिबिस्कस के लगे हुए हैं और इनमें देसी हिबिस्कस भी लगे हुए हैं, हाइब्रिड हिबिस्कस भी है, मल्टी पेटल, सिंगल पेटल, हर तरह के हिबिस्कस लगे हुए हैं। और अधिक ज़्यादा तो ये हमारे पास जो है देसी वैरायटी है, क्योंकि ये देसी वैरायटी जो है कटिंग से बहुत ही ईज़िली ग्रो हो जाते हैं। और दोस्तों, क्या होता है कई बार कि हमारा प्लांट छोटा होता है और उस पर मिलीबग का अटैक इतना ज़्यादा हो जाता है, अगर हम उस पर ध्यान नहीं देते हैं तो मिलीबग उस पूरे ही प्लांट पर अपना कब्जा जमा लेते हैं और उस पूरे ही प्लांट को ख़राब कर देते हैं। तो दोस्तों, इसलिए हमें बिल्कुल अपने हिबिस्कस के पौधों पर ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर हम पाँच से सात दिनों तक हिबिस्कस के पौधों में मिलीबग को नहीं देखते हैं तो उनकी संख्या बढ़ती ही जाती है। तो दोस्तों, आप इन पर बिल्कुल लगातार जो है नीम ऑयल का स्प्रे करें और नीम ऑयल से अगर मिलीबग नहीं हटते हैं तो फिर आप इन पे पेस्टिसाइड जो है केमिकल पेस्टिसाइड भी डाल सकते हैं। और जब ये हिबिस्कस होते हैं तो बहुत ही छोटे-छोटे से होते हैं, नज़र भी नहीं आते हैं। तो आपको दिखा दें, ये बिल्कुल ही छोटा सा लगा हुआ है कली के ऊपर और ज़्यादातर ये कलियों पे या कलियों के नीचे ही लगे होते हैं, जैसे कि ये लगा हुआ है। और कली जैसे जैसे ये बड़ी होगी और हम इस पे जो है नीम ऑयल का स्प्रे नहीं करेंगे तो क्या होगा, यहाँ जो है मिलीबग की संख्या बढ़ जाएगी और सारी कलियाँ टूट टूट के गिर जाएंगी। तो ये देखें, बिल्कुल छोटा सा ये लगा हुआ है वाइट कलर का मिलीबग, बिल्कुल ही छोटा सा है। और धीरे धीरे करके यहाँ पे पंद्रह बीस मिलीबग हो जाएंगे और कलियों को ये खिलने से पहले ही तोड़ देते हैं।
तो दोस्तों, अपने गुड़हल के पौधों का ध्यान रखें, इनमें लगातार जो है नीम ऑयल का स्प्रे करें और इन, इनके जो है कलियों के नीचे बिल्कुल चेक करते रहें कि इनमें किसी भी तरह के जो है मिलीबग का अटैक तो नहीं हुआ है। और हिबिस्कस का प्लांट बहुत ही सुंदर परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है और कई कलर के इसमें फ्लावर आते हैं। तो दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं। नमस्ते जी, धन्यवाद।